हमारी पीडीएफ के सारे टेक्स्ट फ़ंक्शंस कंप्लीट कर लिए हैं, जो कि है। तो नेक्स्ट हमारे आ चुके हैं स्टैटिकल फ़ंक्शंस। तो स्टैटिकल फ़ंक्शंस करने से पहले आपको मैंने हमारा कोर्स शुरू होने से पहले बताया था कि हम क्या करेंगे। सबसे पहले हम ये सारे टेक्स्ट फ़ंक्शन कर लेंगे, देन उसके बाद हम क्या करेंगे कि इन फ़ंक्शंस के एडवांस यूज सीखेंगे। कम से कम आपको मैं मिनिमम ना तो नौ से दस या फिर दस से ज़्यादा भी हो सकते हैं, पर दस से कम नहीं होंगे। तो दस से ज़्यादा आपको मैं इन्हीं टेक्स्ट फ़ंक्शंस के इंटरव्यू ओरिएंटेड क्वेश्चंस बताऊंगा, जो mostly and most most important questions जो हर जगह एक्सेल के इंटरव्यूज में पूछे जाते हैं। तो हमने अभी तक क्या करा है, ये सारे फ़ंक्शन सीख लिए हैं एक से लेके सिक्सटीन तक। अगर आपने ये ऊपर, अगर आप वीडियो में नए हो तो आप हमारे Playlist में जाके चेक कर सकते हो। मैं Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके सारी वीडियोस दे, देख सकते हो। और आपको जिस भी फ़ंक्शन में अगर आपको डाउट हो, कन्फ्यूज़न हो, वो आप मेरे से डीएम करके पूछ सकते हो, या फिर आप नॉर्मली उसी वीडियो के नीचे जाके कमेंट कर, कर, कर सकते हो। मैं सभी वीडियोस के कमेंट्स हमेशा चेक करता रहता हूँ। तो हमने आज करा है कैर फ़ंक्शन। तो आज हम क्या करेंगे, इस लेफ्ट फ़ंक्शन का यूज करेंगे। इस लेफ्ट फ़ंक्शन का एडवांस यूज क्या रहेगा, तो एडवांस यूज करने के लिए हम क्या करेंगे कि इन फ़ंक्शंस को एक दूसरे के साथ मर्ज कर करके इसका यूज करेंगे। अभी हम नॉर्मली यूज कर रहे थे लेफ्ट फ़ंक्शन राइट फ़ंक्शन, इसमें कोई एडवांस नहीं था, ये बस आपको मैंने सिखाने के लिए करवाया था। अगर आपको इसका एडवांस यूज करना है तो आपको इसको, आपको इन फ़ंक्शंस को एक दूसरे के अंदर आपको मर्ज करना पड़ेगा, क्योंकि ठीक है। तो आज हम क्या करेंगे, left function and find function दोनों का हम यूज करेंगे कि इन दोनों फ़ंक्शन का यूज हम कैसे कर सकते हैं, और ये डेली लाइफ में जो भी एक्सेल का वर्क करता है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो फटाफट से हम चलते हैं एक्सेल की सीट के अंदर, जहाँ पर आज हम सीखते हैं टेक्स्ट फ़ंक्शन के एडवांस यूज। तो कभी-कभी क्या होता है कि हमें कुछ नेम्स दे दिए जाते हैं, तो इस नेम में से हमें क्या करना होता है कि फ़र्स्ट नेम एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है। अब जैसे कि अगर मैं इसमें नॉर्मली लेफ्ट फ़ंक्शन लगाऊं, तो नॉर्मली लेफ्ट फ़ंक्शन लगा दूंगा तो क्या ये चलेगा, जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में किया था। थ्री नेम्स थ्री करेक्टर देखने, R A N three character है, तो इसमें तो एकदम परफेक्टली यूज हुआ है। पर इसे ड्रैग करूंगा तो देखो क्या हो गया, हर हरी आना चाहिए था, शिवा, यहाँ पे अमित, यहाँ पे अमी आ गया, राजेश का राज आ गया, तो ये रॉन्ग आंसर है। मतलब कि ये किसके लिए एप्लीकेबल है, अगर सिंगल फ़ंक्शन यूज करते हो तो सिर्फ थ्री करेक्टर्स वाले नेम के लिए। पर हम क्या यूज करेंगे यहाँ पे, इक्वल लेफ़्ट। तो लेफ़्ट फ़ंक्शन करने से पहले आपको मैं बताता हूँ, अगर आपसे मैं पूछूँ इन सब नेम्स के अंदर आप क्या चीज़ कॉमन देख रहे हो, तो आपका जवाब स्पेस रहेगा, क्योंकि स्पेस इसमें भी है, स्पेस इसमें भी है, मतलब कि स्पेस सभी करेक्टर्स के अंदर है। तो अगर मैं इसको इस स्पेस से अलग कर लूँ या फिर स्पेस से इसको तोड़ दूँ इस करेक्टर को, तो वो First Name आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर क्या है, आर ए एम, स्पेस आ गया, इसका मतलब ये हो गया हमारा First Name. यहाँ पे क्या है, H A R I, space आ गया, तो मैं इसको यहाँ से ब्रेक कर लूँगा। जैसे यहाँ पर है शिवानी, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे मैं इसको स्पेस से यहाँ ब्रेक कर लूँगा, तो जो भी आगे का नेम बन जाएगा वो हमारा आएगा First Name. जैसे यहाँ पर है हरी, तो H A R I Hari, जैसे स्पेस आया, स्पेस से मैं इसको हरी के लेफ्ट, स्पेस से लेफ्ट साइड मैं इसको ब्रेक कर लूँगा। तो क्या करूँगा मैं, लेफ्ट लेफ्ट। अब इस टेक्स्ट के अंदर कितने नंबर ऑफ करेक्टर्स मुझे देखने हैं, तो मुझे फाइंड करना पड़ेगा, स्पेस को तो फाइंड करना पड़ेगा। फाइंड का यूज क्यों कब करते हैं, जब आपको कुछ चीज़ ढूंढनी होती है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया फाइंड। अब फाइंड टेक्स्ट के क्या ढूंढना है, जल्दी से कमेंट करो, क्या ढूंढना है, हमें एक स्पेस ढूंढना है। विद इन टेक्स्ट, किस टेक्स्ट में से आपको स्पेस ढूंढना है, हमें इसी में से ढूंढना है, क्योंकि हम इसी के ही लेफ्ट में से वर्ड को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। देन ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ पे माइनस वन लगा दो। ये माइनस वन आपको मैं आगे आगे बताऊंगा ये माइनस वन क्यों लगाया है। फिलहाल इसको आप कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो। Bracket close and then enter. तो यहाँ पर आ गया रहा। और जैसे इसको नीचे डाउन तक ड्रैग करोगे तो ये क्या होगा, एकदम परफेक्टली नेम देगा, जैसे राम, हरी, हाँ देखो इस टाइप से इसने सभी नेम्स को स्पेस से ब्रेक कर दिया और जो भी स्पेस से लेफ्ट साइड था उन सबको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करके दे दिया। तो आई होप आप सभी को ये फॉर्मूला समझ में आया, आया होगा। अगर आपको कहीं पे डाउट है, किसी पॉइंट में डाउट है, या फिर आपको ये पूरा फॉर्मूला ही समझ नहीं आया, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। मैं आपको एक न्यू वीडियो बना के और अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। So that is for today guys. अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।